दीपा और नीता दोनों देवरानी जेठानी दीपा नोक्री करती थी और नीता घर समालती थी भरा पुरा परिवार था सास असुर दोनों के दो बच्चे कुल दस लोगों का परिवार कई सालों बाद दोनों की बुआ सास कुछ दिन अपने भाई के पास रहने आई सुबा उठते ही बुआ जी ने देखा दीपा जल्दी जल्दी अपने काम निप्टा रही थी नीता ने सबका नाश्ता टिफिन बनाया जिसे दीपा ने सबको परोसा टिफिन पेक किया और चली तुछ पर सुबह से देख रही हूं रसोई घर में तू ही लगी है और वो महरानी दिखावा करने के लिए सबको नाश्ता परोस रही थी जैसे उसी ने बनाया हो नीता और सास ने एक दूसरे को देखा नीता बोली नहीं ऐसी कोई बात नहीं है बुआ जी बोली तू भोली है पर मैं सब समझती हूं नीता से अब रहा नहीं गया और बोली बुआ जी आपको दीपदीदी का बाकी सबको नाश्ता परोसना दिखा शायद ये नहीं दिखा कि उन्होंने मुझे भी सबके साथ नाश्ता करवाया मुझे डाट कर पहले चाय पिलाई नहीं तो सबको दिख करने में अच्छा लगता है मैं तो नहा कर आते ही रसोई में घुच जाती हूं शाम को आते हुए दीदी सबजिया भी लेकर आती है क्योंकि आपके बतीजों को काम से लोटते देर हो जाती है तब ताजी सबजिया नहीं मिलती ऑफिस में कितनी मेहनत करनी पड़ती है फिर को दीपा सबजी की ठेली नीता को पकड़ाते हुए बुली इसमें तुमारी फेवरेट लेखक की किताब हैं निकाल लेना नीता खुश हो गई और भोली थैंक्स दिदी नीता ने सबजी की ठेली किचन में रखी और किताब रखने अपने कमरे में चली गई जी ने दीपा क के लिए वो तो वेसे भी घर में करती ही क्या है तुम दिन भर मेहनत करती है और वो घर पर आराम दीपा मुस्क्राई और बोली आराम नीता को तो जबरदस्ती आराम करवाना पड़ता है सुबह से बच्चे आते हैं फिर उनका खाना उनकी पड़ाई सब वही देखती है वो है इसलिए मुझे ऑफिस में बच्चों की चिंता नहीं रहती मैं अपना पूरा ध्यान ओफिस में लगा पाती हूँ कुछ दिन पहले ही प्रमोशन मिला है मम्मे पापा की दवाई कब खत्म होई कब लाने है उसे ही पता होता है जिश्तेदारों की यहां कब फंक्शन है क्या देना है सबका ध्यान उसे ही रहता है गर समालना कोई छोटी बात नहीं है मैं मानों की आव भगत बिना किसी शिकायत के करती है उसे बस पढ़ने का शोक है फिर मैं अपनी छोटी बेहन की छोटी सीक्षा पूरी नहीं करूँगी तो कोन करेगा बौअ जी की बोलती फिर बंध हो गई दिपवां से उटकर चली गई ये सारी बात सास पूजा करते हुए सुन रही थी बौअ जी के पास आकर बोली जी जी ये दोनों देवरानी जठानी सगी बेहन जैसी है और एक दूसरे का अधूरापन पूरा करती है मेरे घर की मजबूत नीव हैं ये दोनों जिसे हिलाना ना मुम्किन है ऐसी बाते तो कई लोगों ने दोनों को पढ़ाना चाही पर मजाल है दोनों ने सामने वाले की बोलती बंद ना की हो और सास मुश्करा दी बौजी की बोलती अब पूरी तरह से बंद थी दोस्तो इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राहे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को लाइक शेर जरूर कीजेगा और ऐसे ही और भी इंस्पिरेशनल वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूटूब चैनल को और फेस्बुक पेज को भी फोलो करना ना भूले थेंक यू